अगर आपके बाल भी समय से पहले सफ़ेद हो गए हैं, आपको Premature hair greying की प्रॉब्लम है या फिर इन जनरल आप अपने बालों को लंबे समय तक काला बना के रखना चाहते हैं, तो आज की रेमेडी आपके बहुत काम की होने वाली है। क्योंकि आज मैं आप लोगों के साथ दो बहुत ही पावरफुल सी चीज़ें शेयर करूंगी जो आपके बालों को काला बनाने का काम करती हैं। पहला एक बहुत ही पावरफुल सा जेल होगा जो आपके हेयर फॉलिकल में मेलानिन के प्रोडक्शन को इंक्रीज करता है, बालों को नेचुरली काला बना के रखता है और साथ ही साथ ये जो जेल है ये आपके हेयर फॉलिकल से पिगमेंट लॉस को रोक देता है, जिससे कि आपके बाल लंबे समय तक काले बने रहेंगे। जो दूसरी चीज है उसको आपको कंज्यूम करना है। इस चीज के अंदर वो सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट है जो आपके हेयर फॉलिकल में मेलानिन को बनाने के लिए चाहिए होते हैं। जब आप इस चीज को कंज्यूम करेंगे तो नेचुरली आपके हेयर फॉलिकल में ज्यादा मेलानिन बनेगा और आपके बाल काले होंगे। गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं कि कौन-कौन से एसेंशियल न्यूट्रिएंट चाहिए होते हैं हमारे हेयर फॉलिकल में मेलानिन को बनाने के लिए, तो वो सारे एसेंशियल न्यूट्रिएंट इस चीज में मौजूद हैं। अगर आप इसे कंज्यूम करेंगे तो आपके बाल नेचुरली काले होने लगेंगे। साथ ही साथ ये आपके बालों को रिग्रो भी करता है, ग्रो भी करता है। जब आप एक्सटर्नल एप्लीकेशन और इंटरनल केयर दोनों चीजों को साथ में लेके चलते हैं तो आपके बालों में फर्क दिखाई देता ही है। जो चीजें मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ वो साइंटिफिकली प्रूव्ड भी होती है और साथ ही साथ मेरे एक्सपीरियंस पे भी बेस्ड है। जैसे कि मैं हमेशा आप लोगों को बताती भी रहती हूँ कि जब मैं बहुत छोटी थी तभी मेरे बहुत सारे बाल सफ़ेद हो गए थे, लेकिन अभी मेरे सारे बाल जो सफ़ेद थे वो वापस से काले हो चुके हैं। नमस्कार, मेरा नाम है गरिमा और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। मैं इस तरीके की बहुत सारी हेयर केयर, स्किन केयर और हेल्दी हेल्दी डाइट से रिलेटेड वीडियो शेयर करती हूँ जो आपके बहुत काम की होती हैं। अगर आपको इस तरीके की रेमेडीज देखने में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, अगर नेचुरल रेमेडीज से आपको भी मेरी तरफ प्यार है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि आपसे मेरी कोई भी वीडियो मिस ना हो जाए। अगर आप लोगों को मेरी रेमेडीज, मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो मुझे अप्रिशिएट करने के लिए एक लाइक ज़रूर करिएगा। आपके लाइक से हमें कितना हौसला मिलता है मैं आप लोगों को बता नहीं सकती, तो लाइक ज़रूर करिएगा। और अब चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं।
सबसे पहले मैं आप लोगों के साथ जेल शेयर करूंगी और इस जेल को बनाने के लिए सबसे पहला इंग्रेडिएंट जो आपको चाहिए वो है एक तरीके का मसाला जो हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा होता है और ये है क्लोव यानी लौंग। एक चम्मच के बराबर आपको लौंग लेना है। ये आपके बालों से डैंड्रफ को ख़त्म करने का काम करता है, आपके स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन बूस्ट करता है, बालों को रिग्रो भी करता है, घना भी बनाने का काम करता है और साथ ही साथ आपके बालों को नेचुरली काला भी बनाता है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है हिबिस्कस की पत्तियाँ, लेकिन ड्राई फॉर्म में आपको यूज़ करना है। ये आपके बालों को रिग्रो करता है क्योंकि इसके अंदर इसेंशियल अमीनो एसिड्स पाए जाते हैं। यह आपके बालों को डीपली कंडीशन करने का काम करता है। साथ ही साथ जो Premature hair greying का प्रोसेस होता है ये उसको ख़त्म कर देता है। साथ ही साथ जो मैच्योर हेयर ग्रेइंग का प्रोसेस होता है उसको भी डिले करता है, जिसकी वजह से आपके बाल लंबे समय तक काले बने रहते हैं। स्प्लिट एंड की प्रॉब्लम को भी ख़त्म करता है, साथ ही साथ हेयर ग्रोथ में सपोर्ट करता है। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है एक तरीके का आयुर्वेदिक हर्ब जिसको वेतिवर बोलते हैं। वेतिवर एक तरीके की घास होती है जिसको खस भी बोलते हैं। ये हमारे बालों को ग्रो होने में, रिग्रो होने में तो हेल्प करती ही है, साथ ही साथ ये Premature hair greying को ट्रीट करने में बालों को नेचुरली काला बनाने में बहुत पावरफुल होती है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट भी एक आयुर्वेदिक हर्ब है और ये है भृंगराज। भृंगराज आपके बालों में मेलानिन के प्रोडक्शन को भी इंक्रीज करता है, साथ ही साथ बालों का जो पिगमेंट है उसको रिस्टोर कर देता है, जिससे कि बाल जल्दी सफ़ेद होते ही नहीं हैं। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट भी एक आयुर्वेदिक हर्ब है और ये है ब्राह्मी। ब्राह्मी हमारे बालों का जो पिगमेंट है उसको भी रिस्टोर करता है, बालों को काला बनाता है। उसके साथ साथ ये स्प्लिट एंड की प्रॉब्लम को ख़त्म करने में बहुत पावरफुल है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट आंवला है। आंवला का तो आपको पता ही होगा कि आपके बालों को नेचुरली काला भी बनाता है, Premature hair greying को भी ट्रीट करता है। उसके साथ साथ ये हेयर ग्रोथ में भी बहुत ज़्यादा सपोर्ट करता है, बालों से डैंड्रफ को भी ख़त्म करता है। अब मैं एक चम्मच के बराबर कलौंजी सीड का इस्तेमाल करने वाली हूँ। कलौंजी सीड के अंदर anti bacterial, anti fungal, anti inflammatory property होती है, तो यह आपके स्कैल्प को बहुत ज़्यादा हेल्दी बना देता है। साथ ही साथ ये आपके हेयर फॉलिकल में मेलानिन के प्रोडक्शन को इंक्रीज भी करता है, जिससे कि आपके बाल नेचुरली काला होना शुरू हो जाते हैं, जल्दी आपके बाल सफ़ेद नहीं होते हैं। इन सारी चीज़ों को भिगोने के लिए मैं रोज़ वाटर का इस्तेमाल करूंगी, क्योंकि मैं सीरम बना रही हूं और इस सीरम को स्टोर करके भी कुछ दिन रखना चाहती हूं, इसीलिए रोज़ वाटर में भिगोऊंगी। लेकिन अगर आप पूरी तरीके से रोज़ वाटर में इसको नहीं भिगोना चाहते तो आप ऐसा कर सकते हैं कि आधा पानी ऐड करिए, आधा रोज़ वाटर ऐड करिए, तो इससे ये लंबा चलेगा, जल्दी ख़राब नहीं होगा। रोज़ वाटर भी हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा होता है, क्योंकि ये हमारे स्कैल्प के पीएच को मेंटेन रखता है, उसको बैलेंस्ड रखता है, जिससे कि हमारा हेयर लॉस भी नहीं होता, समय से पहले बाल सफ़ेद भी नहीं होते। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है, जो बालों को मॉइस्चराइज करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आप कोई भी चीज़ का सीरम बना रहे हैं तो अगर उसके अंदर मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टीज़ नहीं है तो वो हमारे बालों के लिए उतना अच्छा नहीं होता, बाल थोड़े से टाइट हो जाते हैं। इसीलिए मैंने यहाँ पे ड्राई कोकोनट का इस्तेमाल किया है। अब इसको भिगो के आपको रात भर रखना है। नेक्स्ट मॉर्निंग आप देखेंगे तो ये सारे इंग्रेडिएंट अच्छे से भींग चुके हैं। क्योंकि हमने इसमें कोकोनट भी मिलाया है तो ये जो सीरम है ये बहुत ही अच्छा बनके तैयार होगा। ये डीपली मॉइस्चराइज करेगा, नरिश करेगा आपके हेयर फॉलिकल को भी और आपके बालों को भी। तो ये आपके बालों के लिए बहुत अच्छा है। अब इन सारी चीज़ों को हमें ग्राइंडर में डालना है और अच्छे से इसे ग्राइंड करना है। ग्राइंड करने के बाद हमें इसको अच्छे से स्ट्रेन भी कर लेना है। अब देखिए जो जो चीज़ें हैं उनकी क्वांटिटी सिर्फ आपको या तो एक चम्मच रखनी है या फिर आधा चम्मच, उससे ज़्यादा नहीं रखनी है, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में हम लोग इस हेयर सीरम को नहीं बना रहे हैं। और इसका इस्तेमाल करके दो चीज़ें मैं बनाऊंगी, एक हेयर सीरम और एक बहुत ही अच्छा सा स्कैल्प टॉनिक। किस तरीके से बनाना है वो आगे मैं बताऊंगी। हेयर सीरम बनाने के लिए आपको तीन चार चम्मच के बराबर ये लिक्विड ले लेना है जो हमने स्ट्रेन किया है। इसमें कोई प्रिजर्वेटिव तो है नहीं, तो इसीलिए ज़्यादा मात्रा में हमें सीरम बनाना नहीं है, ठीक है। इतना ही बनाना है जितना कि दस दिन में ख़त्म हो जाए। तो आपको क्या करना है, तीन चार चम्मच के बराबर ये लिक्विड ले लेना है। अब इसमें एक एसेंशियल ऑयल ऐड करना है। मैंने यहाँ पे लेवेंडर एसेंशियल ऑयल का इस्तेमाल किया है। सिर्फ चार पाँच बूंदें ही इस एसेंशियल ऑयल की इसमें डालनी है।
लेवेंडर एसेंशियल ऑयल हमारे बालों को ग्रो होने में, रिग्रो होने में भी हेल्प करता है, बालों को नेचुरली काला भी बनाता है। अब यहाँ पे चार पाँच चम्मच के बराबर आपको एलोवेरा जेल लेना है, लेकिन फ्रेश नहीं, जो मार्केट का एलोवेरा जेल होता है उसका इस्तेमाल करना है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए, एक बहुत ही अच्छा सा हमारा हेयर सीरम बन के तैयार हो जाएगा, जो कि हमारे बालों को मॉइस्चराइज भी करेगा, रिग्रो भी करेगा, Premature hair greying को भी ट्रीट करेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंटली कि ये आपके बालों को नेचुरल तरीके से काला भी बनाएगा, लेकिन आपको तुरंत फर्क नहीं दिखाई देगा क्योंकि ये डाई नहीं है। अगर आप इसको रेगुलरली यूज़ करते हैं और साथ ही साथ आगे मैं जो चीज़ शेयर करने वाली हूँ उससे आप खाते हैं तो आपके बाल बहुत जल्दी काले हो जाएंगे। लेकिन याद रखिएगा, नेचुरल चीज़ें थोड़ा सा टाइम टेकिंग होती हैं, तो पेशेंस रखिएगा, चीज़ों को कंटिन्यू करते रहिए, आपको डेफिनेटली रिजल्ट मिलेगा। अब देखिए ये जो लिक्विड बच गया है, जैसे कि मैंने बताया कि थोड़ा सा सीरम बनाऊंगी, थोड़ा सा हेयर टॉनिक बनाऊंगी, तो ये जो लिक्विड बच गया है इसका हम लोग हेयर टॉनिक बनाएंगे। इस हेयर टॉनिक को बनाने के लिए मैंने सिक्स सेवन ड्रॉप्स लिए हैं रोजमेरी एसेंशियल ऑयल के। रोजमेरी एसेंशियल ऑयल आपके बालों को स्पेशली रिग्रो करने में बहुत पावरफुल होता है। अब आपको क्या करना है, इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे ड्रॉपर वाली बॉटल में भर लेना है। इसको स्टोर करके आप पूरे दस दिन के लिए फ्रिज के अंदर रख सकते हैं। इसको भी डेली लगाइए, सिर्फ स्कैल्प में, इसको पूरे बालों की लेंथ में नहीं लगाना, सिर्फ स्कैल्प में लगाना है। अब देखिए हमारा हेयर टॉनिक भी बन के तैयार हो गया है, हेयर सीरम भी बन के तैयार हो गया है। इन दोनों चीज़ों को आप स्टोर करके दस दिन रख सकते हैं, डेली बनाने का झंझट नहीं है और ये आपके बालों के लिए बहुत ही कमाल का होता है। तो सबसे पहले इस स्कैल्प टॉनिक को मैं किस तरीके से लगाती हूँ वो मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। तो मैं क्या करती हूँ कि बहुत ही थोड़ा सा, जैसे देख सकते हैं आप, दो ड्रॉप मैंने लिया, अच्छे से एक जगह लगा लिया। इसी तरीके से मतलब आपको बहुत थोड़ा सा लगाना है, उतना ही जितने में कि आपकी स्कैल्प कवर हो जाए, ज़्यादा नहीं लगाना है। अगर आप बहुत ज़्यादा लगा लेंगे तो फिर आपके बाल थोड़े से टाइट हो जाएंगे, आपको हेयर वॉश करना पड़ेगा। थोड़ा सा लगाइए। इसमें वैसे मैंने कोकोनट मिलाया है तो आपके बाल मॉइस्चराइज होंगे, टाइट नहीं होंगे। लेकिन अगर आपने कोकोनट नहीं मिलाया है तो आपके बाल थोड़े से टाइट हो जाएंगे अगर आप बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में लगा लेंगे इसे। तो आपको क्या करना है, इसको अच्छे से लगा लेना है और लगाने के बाद आपको हेयर वॉश करने की ज़रूरत नहीं है। ये आपके बालों में बहुत जल्दी ड्राई हो जाएगा और आप अपने बालों को ऐसे ही छोड़ दीजिए। जैसे आप नॉर्मली अपना हफ्ते में दो दिन एक दिन हेयर वॉश करते हैं, उसी तरीके से आपको हेयर वॉश करना है। अब ये जो हेयर सीरम है इसको भी बहुत थोड़ा सा ही लगाना है। बेहतर है कि आप सिर्फ स्कैल्प में लगाइए। इसका मेन काम आपके स्कैल्प में ही है क्योंकि ये आपके हेयर फॉलिकल को स्टिमुलेट करता है, उनमें मेलानिन के प्रोडक्शन को इंक्रीज करता है, स्कैल्प को हेल्दी बनाता है। तो इसका मेन काम सिर्फ आपके स्कैल्प में ही है। अगर आप चाहें तो इसको अपने बालों में लगा सकते हैं, लेकिन ज़रूरत नहीं है। इसमें एलोवेरा जेल मैंने मिलाया है, तो एलोवेरा जेल क्या करता है कि जो डेड स्किन सेल्स इकट्ठी हो जाती हैं आपके स्कैल्प में, उसको भी हटाने का काम करता है, क्योंकि इसके अंदर विशेष तरीके के एंजाइम्स पाए जाते हैं। अब मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही अच्छा सा लड्डू शेयर करने वाली हूँ और इस लड्डू को बनाने के लिए आपको लेना है पीनट यानी मूंगफली। देखिए क्वांटिटी आपको अपने हिसाब से रखनी है, जितना ज़्यादा आप लड्डू बनाना चाहते हैं उतनी ज़्यादा क्वांटिटी रखिए। कई बार घर में ज़्यादा लोग होते हैं तो आपको ज़्यादा मात्रा में सारी चीज़ों को यूज़ करना होगा। तो चीज़ों की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रखिए, कोई दिक्कत नहीं है। रेशियो थोड़ा मोड़ा गड़बड़ भी हो जाएगा, वैसे रेशियो गड़बड़ वड़बड़ कुछ नहीं होता है, ठीक है। लड्डू सिर्फ आप पीनट का भी बना सकते हैं, तो रेशियो का चिंता मत करिए आप। इसके अंदर इसेंशियल अमीनो एसिड्स होते हैं, प्रोटीन होता है, बायोटीन होता है, विटामिन ई पाया जाता है, कैल्शियम का ये बहुत अच्छा सोर्स है। ये सारे न्यूट्रिएंट्स आपके बालों को काला बनाने के लिए चाहिए होते हैं। हेयर ग्रोथ में ये बहुत सपोर्ट करता है आपको, आपके बालों को रिग्रो भी करता है, स्किन के लिए भी बहुत अच्छा होता है। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है ब्लैक सीसमी सीड, काली वाली तिल है। अब इसको कलौंजी मत समझ लीजिएगा, अगर आपने कलौंजी डाल दी इसमें तो फिर ये लड्डू खाने लायक ही नहीं रहेगा। तो ये काली वाली तिल है, कलौंजी सीड नहीं है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा, ध्यान से सुनिए। काली वाली तिल क्या करती है कि न्यूट्रिएंट के एब्जॉर्प्शन को इंक्रीज भी करती है, बहुत अच्छा सोर्स होता है ये प्रोटीन का। इसके अंदर बहुत सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट होते हैं, हार्मोन्स को भी ये बैलेंस करने का काम करता है और बालों को नेचुरली काला बनाने में ये बहुत पावरफुल होता है। तो आपको क्या करना है कि धीमी आंच पे इसको भी रोस्ट कर लेना है, जिस तरीके से हमने मूंगफली रोस्ट की थी। अब जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है ये है वॉलनट यानी अखरोट। अखरोट हमारे बालों के लिए बहुत ही कमाल का होता है, ना सिर्फ बालों के लिए, ये हमारे ब्रेन के लिए भी बहुत अच्छा होता है। इसके अंदर प्रोटीन बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, बायोटीन का बहुत अच्छा सोर्स है, फाइबर इसके अंदर पाए जाते हैं, ओमेगा फैटी एसिड होता है, iron, potassium, sodium, zinc, copper, selenium, vitamin C, folate, vitamin B three, vitamin K, मतलब इसके अंदर बहुत सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट होते हैं और ये सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट आपको आपके बालों में मेलानिन को बनाने का काम करते हैं, मतलब आपके हेयर फॉलिकल में मेलानिन के प्रोडक्शन को इंक्रीज करते हैं, जिससे कि आपके बाल नेचुरली काला होना शुरू हो जाते हैं। ये आपके बालों की ग्रोथ के लिए भी बहुत अच्छा होता है। अभी क्या करना है कि इसको अच्छे से ठंडा कर लेना है। जब ये सारी चीज़ें अच्छे से ठंडी हो जाती हैं तो ग्राइंडर में ग्राइंड करने के बजाय मैं इसको इसी तरीके से कूट लेती हूँ। इससे क्या होता है कि इसका जो टेक्सचर होता है वो बहुत अच्छा हो जाता है और उससे लड्डू का टेस्ट भी मुझे लगता है कि ज़्यादा अच्छा हो जाता है, मतलब मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है। आप चाहें तो इसको ग्राइंडर में ग्राइंड भी कर सकते हैं अगर आपको इतना मेहनत नहीं करना है तो, लेकिन मैंने इसको इसी तरीके से क्रश कर लिया है। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है जो इसकी तासीर को बैलेंस करने का काम करेगा वो है कोकोनट। देखिए जब आप इन चीज़ों को कंबाइन करते हैं एक साथ तो इसकी जो तासीर है वो न्यूट्रलाइज हो जाती है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि ये जो लड्डू है वो बहुत गर्म तासीर का है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, गर्मियों में भी आप इसे खा सकते हैं। तो क्या करना है आपको कि थोड़ा सा ड्राई कोकोनट लेना है, उसको इस तरीके से ग्रेट कर लेना है जिस तरीके से मैंने किया है। अभी आप देख सकते हैं मैंने इसको ग्रेट कर लिया है। देखिए कोकोनट के अंदर भी बहुत सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट होते हैं जो हमारे बालों की ग्रोथ के लिए बहुत अच्छे होते हैं। अब आपको क्या करना है, इन सारी चीज़ों को जो हमने क्रश किया है, जो मैंने कूटा है और जो मैंने इसको ग्रेट किया है, सारी चीज़ों को अच्छे से एक साथ कंबाइन कर लेना है। उसके बाद हम लोग लड्डू बनाएंगे। अगर आपको इसकी तासीर गर्म लग रही है तो आगे मैं आप लोगों को एक बहुत ही अच्छा सा उपाय बताने वाली हूँ जिससे इसकी तासीर ठंडी हो जाएगी। तो देखिए नॉर्मली मैं लड्डू बनाने के लिए गुड़ का इस्तेमाल करती हूँ, अभी भी मैं गुड़ का ही इस्तेमाल करूँगी। लेकिन अगर आपको इसकी तासीर गर्म लग रही है, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि हमारे शरीर के अंदर बहुत गर्मी है, हम लोग ऐसी चीज़ें खाते हैं तो और मतलब गर्मी होने लगती है, हमारी बॉडी में हीट ज़्यादा हो जाती है, तो उसके लिए आपको क्या करना है कि यहाँ पे गुड़ की जगह खाड़ का इस्तेमाल करिए, चीनी का इस्तेमाल कर लीजिए, ठीक है। देखिए मैंने पैन लिया, पैन को गैस पे रख दिया, उसमें थोड़ा सा घी डाला, गुड़ डाला। अगर इसकी तासीर ठंडी करनी है तो आप यहाँ पे खाड़ डाल दीजिए या फिर मिश्री डाल दीजिए या फिर आप चीनी डाल सकते हैं। वैसे चीनी हमारे हेल्थ के लिए अच्छी नहीं होती है तो चीनी मैं रिकमेंड नहीं करूँगी, लेकिन इसकी तासीर को अगर आप थोड़ा सा ठंडा बनाना चाहते हैं तो चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं गर्मियों के दिन में भी इसे इसी तरीके से खाती हूँ, कोई दिक्कत नहीं होती है। तो अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए। अभी मैं यहाँ पे एक चीज़ ऐसा ऐड करने वाली हूँ जो कि बिल्कुल भी ऑप्शनल है। मैंने यहाँ पे गेहूं का जो दाना होता है ना, पफ्ड गेहूं, वो मैंने डाला हुआ है। आप चाहें तो पफ्ड राइस डाल सकते हैं या फिर ये बिल्कुल भी ऑप्शनल है, इसको स्किप कर सकते हैं आप। अब इसको लड्डू के फॉर्म में बना लीजिए। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा सा लड्डू हमारा बन के तैयार हो गया है। अब अगर आप डेली एक लड्डू खाएंगे तो ना आपका हेयर लॉस होगा, ना Premature hair greying की प्रॉब्लम होगी, ना ही आपको बालों के झड़ने की शिकायत होगी। आपका हेयर लॉस भी बहुत हद तक रुक जाएगा क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट हैं जो आपके हेयर फॉलिकल में मेलानिन के प्रोडक्शन को भी इंक्रीज करते हैं और आपके हेयर ग्रोथ को भी स्पीड अप करने का काम करते हैं। तो आपको डेली एक लड्डू खाना है, साथ ही सीरम और हेयर टॉनिक भी लगाना है।
अगर आप नेचुरल चीज़ों का यूज़ करते हैं, साथ साथ अपनी डाइट का भी खास ख्याल रखते हैं, तो आपको रिजल्ट दिखना ही है। बस पेशेंस रखिएगा, कंसिस्टेंट रहिएगा, ठीक है। मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे summer special face mask share किए हैं जो आपकी स्किन को सन बर्न से प्रोटेक्ट करते हैं, पिगमेंटेशन, हाइपर पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम को भी खत्म करते हैं, आपकी स्किन को एकदम यूथफुल और ग्लोइंग रखते हैं। यहाँ पे क्लिक करके आप इस वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो को देखना बिल्कुल नहीं भूलिएगा अगर आप अपनी स्किन को ग्लोइंग और हेल्दी रखना चाहते हैं तो। ये थी मेरी आज की वीडियो। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड स्टे हैप्पी।